दोस्तो आज हमें यहां आये हुए हैं सागंज के हनुमान मंदिर के पास मोदनवाल पनीर चाट बंडार के पास जो बहुत ही बहतरीन बनाते हैं यहां का चाट तो टमाटर चाट तो एकदम ही जवर्जस्त है और हम लोग यहां पर टेस्ट भी किया कर चुके हैं और आज जो कुछे पहले जानेंगे क्या नामें भी आपका मोदनवाल जी आज हम लोगों को बनाएंगे पहले बर्गर बना रहा है था एक बहतरीन सा इसके भी भीड़ बढ़ती जा रही है लोग यहां पर आते जा रहे हैं दूर दूर से लोग खाल के इस सुवात को टेस्ट को बना करके इन से जुड़ते जा रहे हैं बड़ा ही बहतरीन बना रहे हैं यहां पर जितने भी लोग आते रहते हैं यहां की जितने भी शॉपर हैं और हाईजेनिक है जो कि आपको इस एरिया में बहुत ही कम मिलने वाला है देख सकते हैं आप जैसा कि यह सारे के सारे आइटम्स और सारे के सारे अक्सेसरी जो बिलांग करते हैं इनके फूड आइटम से बहुत ही बहतरीन है अभी यह बना रहे हैं हम लोगों के लिए पाव करके टेश्ट को टेश्ट को चेक हैं और देखें बताएं कि कैसा है हम लोग तो कई बार आते जाते रहते हैं लोग जब भी यहां पर रुखते हैं वो सोचते हैं कि एक बार यहां पर रुखें और आकर के जाएं किस प्रकार का आप इंग्रिडियेंट्स और मसाले डालते यहां का जो यहां का टेस्ट फ्लेवर है वो अलग है ऐसा हम लोग मानते हैं यहां बहुत बीजी हैं इनसे मिलते हैं भी बाते करते हुए और कौन कौन है यहां पर यहां का जो वेन्यू है जो की बहुत ही सुंदर और पवीतर अस्थान पर है हनवान जी का जो मंदीर है यहीं से हैं यहीं से हैं यहीं से हैं यहीं पर आकर चौराह के पास से इनकी दुक किसी के पास भी रीच होने का इहां तक बहुत ही अच्छा अस्थान है इसकूल के पास जेविएस स्कूल के ट्टिक सामने ही है इसका धुकान ये बहुत बीजी रहते हैं इस लोग एक बार छादे हैं ऩाहँ पर आकर के जरूर से इनके पुर्ट का इनके चार्ट का इनके और भी आइटम्स का स्वाथ चखें बताएं अच्छा लगे तो लाइक से कमेंट्स करें थैंक यू थैंक यू शो मच भी या एक बार आप अपना अपना शेरा दिखाए ज़रा बढ़िया से बहुत अच्छा यही है मुनु भाई बहुत भी प्यारे बहुत अच्छे दिलदार सुभावाले हैंगे बढ़िया से अपना मिठास गोल देते हैं अपने अपने खाने में थैंक यू वेरी वेरी थैंक यू